Hello friends, welcome to my channel Stock Funda. Stock Funda में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं nifty और बैंक nifty की। बैंक nifty और nifty में दोनों में ज़बरदस्त गिरावट रही और nifty का लेवल जो है 15,800 पे आके रुका है, 15,800 पे आके रुका है nifty का लेवल और इधर से भी नीचे गिरावट की संभावनाएँ 110% है। उसके पीछे रीजन मैं आपको बताऊंगा। पहले हम देखते हैं nifty का चार्ट। चार्ट देख के आपको बताऊंगा इसमें क्यों गिरावट और हो सकती है। nifty के चार्ट पे जाने के पहले मैं आपको बता दूं कि सबसे ज़्यादा गिरावट की जो वजह है वो महंगाई नहीं है, वो पेट्रोल भी नहीं है, वो आरबीआई की पॉलिसी भी नहीं है। सबसे ज़्यादा जो वजह है वो है एफआईआईज यानी फॉरेन इंस्टीट्यूटर्स जो यहाँ माल बेच रहे हैं दबा के। 12 मई को इन्होंने माल बेचा है 5,255 करोड़ का, ठीक है। ये 11 मई को 3609, उसके नीचे देखो 3900, 3300, 5500, 2000, 3200, 1800। ये जो आज जो माल बेचा है 12 मई को, ये बेचा है 5,255 करोड़ का। इसके पहले 6 मई को माल बेचा था, 6 मई को गिरावट हुई थी बाजार में, उस टाइम भी माल बेचा था 5,517 करोड़ का। जब तक हमारी मार्केट में फॉरेन इंस्टीट्यूट्स माल बेचना नहीं बंद करेंगे, जब तक उनकी बाइंग नहीं आएगी, तब तक हमारे मार्केट में इसी तरीके से गिरावट रहने वाली है। और ये गिरावट हो सकता है कि आने वाली और भी दो, दो से तीन महीने या चार महीने और भी गिरावट होती रहे। इतनी गिरावट के बावजूद भी हमारे मार्केट में फिर भी अगर कंपेयर करेंगे अमेरिकन मार्केट से तो फिर भी हमारे मार्केट कहीं ज़्यादा बेहतर है। बात करेंगे अमेरिकन मार्केट की, क्योंकि हमारा जो मार्केट है एनएसई और बीएसई है वो डिपेंड करता है ग्लोबल मार्केट पे, ग्लोबल क्यूज़ पे। तो अमेरिकन मार्केट आपको दिखाता हूँ उसमें कितनी गिरावट हुई है तो आपको समझ में आएगा। 16 नवंबर 2021 में इसका प्राइस चल रहा था यहाँ पे, एक सेकंड में आपको दिखाता हूँ, ये 5 ईयर जी, ये आगे 2018 से ले 17 से लेके ये अभी तक का चार्ट है। इसमें जो है 10 दिसंबर 2021 को ये 15,600 के आसपास था प्राइस, यहाँ पे पंद्रह हज़ार आठ सौ, सॉरी पंद्रह हज़ार आठ सौ, सोलह हज़ार, सोलह हज़ार से अभी जो नैस्डैक में गिरावट है वो 16,000 से 11,276 तक पहुंच चुकी है। और आज भी यानी 12 मई को इस टाइम मार्केट चालू वहाँ पे, और आज भी मार्केट में गिरावट है। ये आज का चार्ट आप देख सकते हैं, ये आज भी गिरावट है इसमें minus eighty five point zero nine यानी पॉइंट सेवन फाइव परसेंट की। 5 दिन का देखते हैं अमेरिकन मार्केट गिरावट है six point seven nine percent. एक महीने का देखते हैं fourteen point four, fourteen point six three percent गिरावट है। अभी देखते हैं हम इसमें छः महीने का चार्ट, छः महीने के चार्ट में 28% गिरावट है। और अभी देखते हैं जनवरी से लेकर अभी तक कितनी गिरावट है, जनवरी से लेकर अभी तक इसमें 27% गिरावट है। तो अमेरिकन मार्केट गिर रहा है इसलिए हमारा मार्केट गिर रहा है। और सबसे बड़ा रीज़न जो आपको बताने वाला हूँ मैं, आगे मार्केट क्यों गिरने वाला है, ये आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है।
सारा डिपेंड करता है आपकी इन्वेस्टमेंट, आपका पैसा अपना है और अपने पैसे को सही जगह पे सही टाइम पे इन्वेस्ट करें। और इसके लिए आप बने रहे मेरे चैनल के साथ। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल लाइक करें और सब्सक्राइब करें। मैं आपको बताने वाला हूँ लेटेस्ट न्यूज़ है अभी, हम चलते हैं इस न्यूज़ के ऊपर। तो ये अभी की लेटेस्ट न्यूज़ है, ये हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं। अभी क्या न्यूज़ आया है, expert says MPC June a six to eight meet super life for rate hike after April inflation shocker. यानी कि अभी जो इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन हो रही है हमारे इंडिया में, उसके चक्कर में आरबीआई गवर्नर ने फोर्टी पॉइंट्स मई में इंक्रीज़ किया था। ये देखिए forty basis point repo rate increase किया था। यानी जो रिजर्व बैंक जो बैंक्स को पैसा देती है लोन के लिए, क्योंकि जितनी भी बैंक्स होती हैं वो रिजर्व बैंक से पैसा लेके फिर आम पब्लिक में ये लोग लोन के ज़रिए पैसा देते हैं और इनका जो बीच में मार्जिन होता है वही बैंक्स का प्रॉफिट होता है। तो रिजर्व बैंक ने जो पैसा दिया अभी दूसरे बैंक्स को, उसमें 40 बेसिस पॉइंट्स की बढ़ोतरी की थी, रेट हाइक किया था, इस वजह से हमारा मार्केट गिरा हुआ था। और अभी के लेटेस्ट न्यूज़ आपको बताने वाला हूँ, आने वाले महीने में यानी जून में, जून में और भी इसमें बढ़ोतरी हो सकती है। ये देखिए आपको दिखाता हूँ मैं, ये लेटेस्ट न्यूज़ अभी का, ये बारह, ये देखिए आप मई बारह बीस अट्ठाईस, ठीक है। अभी आप देखते हैं इसमें the higher than expected retail inflation print for April has sent tongue wagging with expert seeing June six to June eight meeting of RBI monetary committee as super life for another repo rate hike. यानी कि छः से आठ जून के बीच में रिजर्व बैंक की एक और मीटिंग होगी, जिसमें कि रिजर्व बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग होगी, जिसमें कि रेट हाइक की संभावना है और रेट हाइक हो सकता है इसमें। Rate hike point four zero percent, sorry point four zero पैसा इसमें रेट और हाइक हो सकता है। और हाँ, अगर आप बैंक्स में फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपको बैंक के फिक्स डिपॉजिट में थोड़ा सा और भी ज़्यादा इंटरेस्ट मिले, क्योंकि बैंक्स रिजर्व बैंक चाहती है कि लोग जो अपना पैसा बैंकों में रखें और बैंक वो पैसा रिजर्व बैंक के ज़रिए लोगों तक पहुंचाए। और आपको दिखाता हूं मैं इसमें डाटा रिलीज, ये देखिए data release on May twelfth by statistics ministry showed consumer price index inflation soared seven point seven nine percent in April. यानी कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है वो seven point seven nine percent पे आ गया है, the highest since May two thousand fourteen। मतलब जो महंगाई दर है वो seven point seven nine percent हो गई है अप्रैल की, यानी कि दो हज़ार चौदह से चौदह के बाद सबसे ज़्यादा महंगाई अभी हो गई है और इन फ्यूचर भी ये महंगाई और ज़्यादा बढ़ सकती है।
ये मार्च में क्या कितनी है दिखाई इसमें, expectation of 7.75 with the core inflation surging 7% from 6% in March. तो ये महंगाई जब तक चलती रहेगी, जब तक हमारे देश में महंगाई होती रहेगी, इन्फ्लेशन होती रहेगी, तब तक शेयर मार्केट और नीचे गिरेगा। और कंपनीज को जो रिजल्ट आते हैं वो रिजल्ट भी कुछ अच्छे नहीं आ रहे पिछले इस क्वार्टर में, और इस क्वार्टर में जो रिजल्ट अच्छे नहीं आते इस चक्कर में शेयर मार्केट भी डाउन होती है और शेयर्स के प्राइस भी इतने अच्छे ऊपर नहीं जाते हैं। क्योंकि आपको बता दूं, जब लॉकडाउन था हमारे यहाँ पे, तो लॉकडाउन के टाइम पे जितनी भी कंपनी थी सबके जो है रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे थे एक दो क्वार्टर में, तीन क्वार्टर में। और जब मार्केट जब ओपन हुई, जब लॉकडाउन ख़त्म हुआ, तो सोचो कि अगर मार्च के क्वार्टर में किसी कंपनी का 100 करोड़ प्रॉफिट आया, जिस टाइम की सब कुछ बंद था, इन्फ्लेशन तो दूर की बात है, मतलब कंपनियां बंद थी, सब कुछ बंद था। और जब उसके बाद जब मार्केट ओपन हुई, जहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट 100 करोड़ आया, जब कंपनियाँ खुल गई, जब प्रोडक्शन चालू हो गया, सेल चालू हो गई, तो कंपनियों ने सौ सौ करोड़ का 300 करोड़, 250 करोड़ प्रॉफिट दिखाया। क्योंकि ये तो नेचुरल बात है ना कि जब कंपनी बंद होगी, जब आपका काम ही नहीं होगा, तो आपका सेल कहाँ से होगी। तो आपकी सेल कम दिखाई, तो आपकी बैलेंस शीट में, आपके प्रॉफिट एंड लॉस में वो दिखाया गया कि आपका सेल्स कम हुई है। लेकिन जब मार्केट ओपन हुई तो फिर से कोविड का जो पहले का लेवल है उससे थोड़ी सी ज़्यादा सेल होगी, क्योंकि मार्केट काफ़ी टाइम बंद था, इसलिए डिमांड ज़्यादा हो गई, तो डिमांड ज़्यादा हो गई, सप्लाई भी ज़्यादा हो गई, तो प्रॉफिट भी इंक्रीज हो गया। तो इसलिए पिछले दो क्वार्टर में, एक दो क्वार्टर में अच्छा प्रॉफिट दिखाया कंपनीज़ ने, और इसलिए कंपनीज़ के रिजल्ट बहुत बेहतरीन रिजल्ट आए, और इसलिए भी प्राइस जो है काफ़ी ऊपर गया। अभी इन्फ्लेशन है, सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं, इसमें रीज़न क्या है, इसका रीज़न क्या है जो ये हमारा आ, शेयर मार्केट नीचे गिर रहा है, इसके पीछे कुछ रीज़न है, आपको बता दूं। देखो, एक रीज़न तो है कि आरबीआई ने जो है मॉनेटरी पॉलिसी के तहत जो रेट इंक्रीज़ किए हैं, point four zero, point four zero पैसे इंक्रीज़ किया है, और आने वाले 6 से 8 जून में भी आ, और भी रेट इंक्रीज़ होने वाला है। जब रेट इंक्रीज़ होगा तो डेफिनेटली हमारा मार्केट नीचे जाएगा। महंगाई चरम सीमा पे है, 7.5% जो है महंगाई चल रही है। और दूसरा, अमेरिका में भी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, यानी कि उधर भी महंगाई, पिछले 20 सालों की महंगाई, अभी इतनी महंगाई वहाँ पे है, आप आप विश्वास नहीं कर सकते हैं। और दूसरा, वहाँ पे अमेरिका में इन्फ्लेशन तो है ही है, और अमेरिका में जितने भी शेयर बाज़ार में जो बड़े बड़े शेयर, जो दिग्गज शेयर हैं, गूगल हो गया, टेस्ला हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, इनमें भी काफ़ी गिरावट है। तो ये भी सारा इंडेक्स काफ़ी नीचे है। और तीसरी बात है, पेट्रोल के प्राइस बहुत हाइक हो चुके हैं। कहाँ पे 60-70 डॉलर का पर बैरल था, अभी 110 बैरल पर हो गया। वो रीज़न है यूक्रेन का वॉर, यूक्रेन और रशिया का वॉर। जब तक ये वॉर सेटल नहीं होता तब तक मार्केट में इन्फ्लेशन रहेगा, महंगाई रहेगी, और पेट्रोल की डिमांड जो ज़्यादा हो गई है, और पेट्रोल के जब तक प्राइस कम नहीं होंगे, मार्केट इसी तरीके से और भी 3 से 4 महीने हो सकता है कि और भी नीचे जाएगा, और तकरीबन पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार का लेवल डेफिनेटली क्रॉस करेगा। मैं आपको दिखाता हूँ अपने चार्ट पे, देखते हैं अपना चार्ट।
तो मैंने यहाँ पे चार्ट पे nifty का चार्ट है ये, इसमें मैंने कुछ लेवल मार्क किए हुए हैं। ये जो लेवल आपको दिखाता हूँ मैं, लेवल क्या है ये, ये जो लेवल है ऊपर का, जो इंडेक्स का जो लेवल है ऊपर का, ये टॉप का लेवल है, ये बॉटम का लेवल है। इसी तरीके से मार्केट गिर रहा है यहाँ पे। और ये लेवल मैं क्यों बोल रहा हूँ यहाँ तक आएगा, ये पंद्रह हज़ार आठ सौ तक, पंद्रह हज़ार तक क्यों आएगा यहाँ पे? ये देखो, ये जो लेवल है यहाँ तक गया, इसके बाद यहाँ पे आया, इधर आके रुका है, फिर ये ऊपर गया यहाँ पे, यहाँ से आके फिर ये बॉटम टच किया यहाँ पे, ये फिर ऊपर गया यहाँ से, और ये फिर यहाँ तक आया अभी तक। अभी यहाँ से नीचे गिरेगा और ये पंद्रह हज़ार को टच करेगा नीचे, ये पंद्रह हज़ार जाएगा, इसके बाद ही इसमें जो है अप मूवमेंट दिख सकता है। ये पंद्रह हज़ार कब जाएगा मैं आपको बताने वाला हूँ। ये छः से आठ जून को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की मीटिंग होगी, जिसमें कि I think forty basis point, जैसा कि आपको मैं न्यूज़ में बताया अभी, छः से आठ जून को इनकी मीटिंग होगी जिसमें कि फोर्टी बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी होगी, यानी कि जो लेंडिंग रेट होता है रिजर्व बैंक का उसमें forty basis point, point four zero percent और भी इंक्रीज होगा। जब भी आप लोन लेने जाएंगे बैंक से तो आपको छः और आठ, छः से यानी छः और आठ जून के बाद आपको प्रॉपर्टी के लिए या फिर कमर्शियल लोन के लिए या फिर पर्सनल लोन हो, उसमें आपको रेट इंक्रीज मिलेगा। सपोज आप, आप कोई प्रॉपर्टी लेते हैं अभी, उसमें आपको सात परसेंट इंटरेस्ट लेती है बैंक्स वगैरह, तो आपको साढ़े सात परसेंट, सात, सेवन पॉइंट फोर जीरो परसेंट उस टाइम आपका रेट इंक्रीज हो जाएगा। और अगर आप बैंक में फिक्स डिपॉजिट रखते हैं तो आपको फिक्स डिपॉजिट में भी पॉइंट टू फाइव परसेंट यानी कि पॉइंट टू फाइव पैसे, या फिर जैसे अभी आपको बैंक्स में आपको मिलता है इंटरेस्ट, सोचो कि पाँच परसेंट मिलता है अभी, तो हो सकता है कि आपको पाँच परसेंट की जगह फाइव पॉइंट टू फाइव परसेंट या फाइव पॉइंट टू जीरो परसेंट मिले, क्योंकि रिजर्व बैंक जब रेट हाइक करती है तो इसका मतलब है कि आपको लेंडिंग यानी कि बैंक से जब आप उधार लेते हैं तो आपको रेट ज़्यादा मिलेगा, यानी बैंक आपसे ज़्यादा लेगी। और अगर आप बैंक में फिक्स डिपॉजिट करते हैं तो भी आपको बैंक थोड़ा सा फिक्स डिपॉजिट में रेट, रेट आपको ज़्यादा देगी। तो ये पंद्रह हज़ार का लेवल है, बहुत क्रूशियल लेवल है। अगर आपके पास कुछ शेयर्स हैं तो आप इसमें लेके इन्वेस्ट कर सकते हैं पंद्रह हज़ार के लेवल पे। और अभी भी अगर आपके पास शेयर्स हैं पोर्टफोलियो में है तो भी आप उसको रखे रहें, क्योंकि शेयर मार्केट लॉन्ग टर्म के लिए है, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं है। और अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल भी इन्वेस्ट ना करें, मार्केट बहुत वोलेटाइल है, मार्केट कहीं भी जा सकता है, इसलिए लॉन्ग टर्म के लिए बने रहें। अपना पैसा, खुद का पैसा डालें, एस I P के जरिए पैसा डालें, एस I P कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड में पैसा डाल सकते हैं, नहीं तो अच्छे वाले शेयर्स में थोड़ा थोड़ा करके हर महीने आप बाय भी कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए बने रहें। चैनल अच्छा लगे तो लाइक करें और एक सब्सक्राइब तो बनता है। अगर आपने मेरा चैनल देखा है तो आप इसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आप सब्सक्राइब करेंगे तो हम और भी अच्छी अच्छी न्यूज़ आपको डायरेक्ट आपके इनबॉक्स में मिलती रहेगी आपको इसी तरीके से। तो एक सब्सक्राइब तो बनता है, एक सब्सक्राइब बनता है।